स्टॉकिस्टों द्वारा चने की बिकवाली करने से चने की कीमतों में गिरावट देखने को मिली। दरअसल उत्पादक मंडियों में नए चने की आवक बढ़ने और बिकवाली के दबाव से चालू सप्ताह के दौरान चने की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई। चना दाल और बेसन में मांग सुस्त बनी रहने से चना में दाल मिलर्स की खरीदारी कमजोर बनी हुई है, जिस कारण चने की कीमतों पर दबाव देखने को मिला है। वहीं मौसम साफ बना रहने और फसल की आवक का दबाव बढ़ने से स्टॉकिस्टों ने भी चने की जमकर बिकवाली की है। दाल मिलर्स की मांग कमजोर पड़ने से सप्ताह भर में दिल्ली चना की कीमतों में दो सौ पच्चीस रुपये से दो सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल का मंदा दर्ज किया गया है। वहीं अगर देसी चने की बात की जाए तो देसी चना की गिरावट का असर मांग सुस्त बनी रहने से चालू सप्ताह के दौरान आयातित चने की कीमतों पर भी देखने को मिला और आयातित चने की कीमतों में सौ रुपये प्रति क्विंटल का मंदा दर्ज किया गया और भाव छप्पन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गए। वहीं राजस्थान और महाराष्ट्र की मंडियों में भी नए चने की आवक बढ़ने लगी है। बिकवाली बढ़ने और मांग सुस्त पड़ने से चने की कीमतों में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल की गिरावट देखने को मिली है। मध्य प्रदेश की मंडियों में भी चने की कीमतों में 100 से 200 रुपये प्रति क्विंटल की सप्ताह के अंदर गिरावट देखने को मिली। वहीं कर्नाटक की मंडियों की अगर बात की जाए तो कर्नाटक में भी बिकवाली जबरदस्त देखने को मिली और दाल मिलर्स की मांग भी सुस्त रही, जिसके चलते कर्नाटक में चने की कीमतों में 100 से 150 रुपये का मंदा दर्ज किया गया। दरअसल चौतरफा गिरावट के असर और ग्राहकी कमजोर पड़ने से चालू सप्ताह के दौरान चने की कीमतों में गिरावट दर्ज की गई है। वहीं चने की गिरावट का असर और मांग कमजोर बनी रहने से चना दाल की कीमतों में भी पिचहत्तर से सौ रुपये प्रति क्विंटल का मंदा दर्ज किया गया है। Bureau report, market times TV.